दोस्तों मसकार आधार UIDI के तरब से एक नए अपडेट जारी किया गिया जीन लोगों ने आधार कार्ड बनाते समय कोई भी डोकुमेंट नहीं दिये थे वो आधार कार्ड बना लिये थे लिकिन अब उनको जो है आधार कार्ड में डोकुमेंट अपलोड करना पड़ेगा लेकिन अब आपको जो है आईडी प्रूफ एक और एक एड्रेस प्रूफ अपलोड करना पड़ेगा हम आपको बताते हैं किस तरह से आपको आधार कार्ड में एक आईडी प्रूफ अपलोड करना और एक एड्रेस प्रूफ कैसे अपलोड करना है यह भी मैं आपको इस वी pushback पर आसकते हैं तो यहां पे देखेए welcome to my अधार तो recognize का एक बटन है तो यहां पर आप कलिक करेंगे पर आपको अपना अधार नमर इंटर करना है उसके बाद यहां पर आपको इंटर कर देंगे आपको इई क्रीन में दिखा जा रहा है आप सेंड ओटीपी पे आप किलिक करेंगे और ऐसा करने के बाद ओड़ीपी जनरेट सक्सेस्पूल हो जाएगा तो जो आपके अधार काड के साथ मौल नमर चुरा होगा उस पे योटीपि आ जाएगा उस ओड़ीपी को यहां पर आप किलिक करेंगे ऐसा करने के बाद आपके समने में देखिए डोकुमेंट अपडेट सर्विस तो यहां पर आपको जो है डोकुमेंट अपडेट करने के लिए अधारकार में पच्छी सुरुपिया का चार्ज आपसे लिया जाए इसके बाद यहां पे आफ्क करेंगे तो आपक meu जो है आधार के साथ डोकमेंट अबडेट हो जाए गा इसके बाद फिर से यह पर नेश्ट बटन पर ट्र है यहाँ यहां में कुछ कई तरह गया तो जो भी आतार काट के साथ पे क्लिक करदेंगे देख्षाइड लाइन फ़ोर अफ्लोडिंग डॉकुमेंट तो यहां पर जो भी आप डॉकुमेंट करेंगे तो वह दो एम पी के कम साइज में होना चाहिए इसके बाद यहां पर फॉर्मेट कौन सा अफ अफ लोड करेंगे जैसे जे पी EG में हो तो 2 MB से कम साइज का होना चाहिए इसके बाद यहां पे देखिए सेलेक्ट वैलिट सपोर्टिंग डोकॉमेंट टाइप तो यहां पे आपको किलिक कर देना है ऐसा करने के बाद यहां पे देखिए बैंक का पास्वूग यहां पे अपलोड कर सकते हैं इसके बाद ड्राविली लैसेंस अपलोड कर सकते हैं इसके बाद किसान फोटो पास्वूग अपलोड कर सकते हैं उसके बाद यहां पे देख सकते हैं मैरे सेटिफिकेट अपलोड कर सकते हैं पास्वूट अपलोड कर सकते हैं SC, SD, OBC certificate आप UPLOAD कर सकते हैं, इसके बाद वोटर आइडी कार्ड भी आप UPLOAD कर सकते हैं, तो चलिए हम यहां पे PAN कार्ड यहां पे UPLOAD कर देते हैं, तो PAN कार्ड अपलोड क啦 Please pen card upload वाले option पे आप क्लिक करेंगे ऐसा करने के बाद ok वाले option पे आप क्लिक कर देंगे इसके बाद यहां पे देखे view details and upload documents तो यहां पे आप क्लिक कर देंगे उसके बाद continue to upload वाले option पे आप क्लिक करेंगे अच्छा करने के बाद file पे आप क्लिक करेंगे आपका जो भी फाइल में पेंड कार्ड परा होगा उसको आप सेलेक्ट करेंगे तो चलिए हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हंडेट परसंट मेरा अपलोड हो चुका है इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं प्लीज अपलोड प्रूफ आफ एड्रेस तो यहाँ पर आपको डोकुमेंट अपलोड करना पड़ेगा इसके लिए सेलेक्ट वेलिट सपोर्डिंग डोकुमेंट टाइप पे आप क्लिक करे करेंगे ऐसा करने के बाद आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं तो चलिए हम यहां पर अपडेट कर देते हैं तो यहां पे करेंगे ओक सब्स्सक्राइब करेंगे तो यहां पे बियुन डीटेILS & Upload document तो यहां पे आप किलिक करेंगे इसा करने के बाद फाइल वाले सन पर किलिक करेंगे जहां पे भी आपका electricity bill का document परा होगा वो यहां पे select कर लेंगे और select करने के बाद यह भी 100% यहां पे upload हो जाएगा address group document upload होने के बाद IHERI पे यहां पे click कर देंगे और यहां करने के बाद आप जो है next button पे click कर देंगे इसके बाद OK वाले option पे आप click करेंगे ऐसा करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जिसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको process the document update request तो यहाँ पे आपको click कर देना है I hear you confirm that पे उसके बाद यहाँ पे make payment पे आपको click कर देना है जिस तरह का interface खुल जागा तो यहाँ पे आप debit card, credit card से भी pay कर सकते हैं wallet से भी कर सकते हैं net banking UPI से और patium से भी कर सकते हैं तो चलिए हम UPI का सहायता ले लेते हैं और phone pay पे click कर देते हैं और यहाँ पे हम अपना UPID इंटर करेंगे इसके बाद verify पे click कर देंगे आप click करेंगे और यहाँ पे सारा detail यहाँ पे आपका आ जाएगा तो यहाँ पे अधार नमर आ जाएगा SRN नमर आ जाएगा जो की service request नमर होता है उसके बाद कितना amount पे की हैं वो यहाँ पे आ जाएगा किस date को आप payment की हैं वो यहाँ पे आ जाएगा और request type भी यहाँ पे आपको आ जाएगा चाहता आप इसका screenshot लेके रख सकते हैं इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते है document update के नीचे में आपका request दिखा जाएगा तो आएगे तो आप यहाँ पे देख सकते है सारा कुछ यहाँ पे आपका detail दिखा जाएगा और यह खबते के अंदर में यह आपका जो है अधार के साथ document update हो जाएगा जो लोग अधार कार बनाते समय को भी document नहीं दिये थे उनका आनिवार है यहाँ पे document update कर सकते हैं इस तरह से अधार कारड में आप document update कर सकते हैं अगर यह आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं आपके मन में कोई सवाल यह सुजाब है तो हमें आप comment box में पूछ सकते हैं